कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूं बच्चों आप सभी बहुत अच्छे होंगे चलिए बच्चों आज हम सभी हमारे समा विकेशन का होंवर्ग सॉल्व करेंगे क्लास फर्स्ट के हम यहां बात कर रहे हैं बच्चों सब्जेक्ट है हमारा इवी एस ठीक है तो बच्चों आप सभी वीडियो को ध्यान से देखिएगा देखिए बच्चों डे 24 अफ में को हमें क्या होंबग दिया गया है बुद्ध पुर्णिमा फुल मून डे इन दी मन्थ और बैसाख इस सेलिब्रेटेड एस बुद्ध पुर्णिमा देखिए बच्चों अब सभी को पता होना चाहिए बुद्ध पुर्णिमा कब मनाई जाती है बच्चों जब फुल मून डे होता है जिस दिन पूरा चांद होता है पूरा चांद जिस दिन निकलता है बैसाख में ठीक है उस दिन बुद्ध पुण्णिमा मनाई जाती है बच्चो बुद्ध पुण्णिमा to celebrate the birth anniversary of Gautam Budd बच्चो देखें, बुद्ध पुण्णिमा को Gautam Buddh का birthday anniversary celebrate की जाती है और बच्चो Gautam Buddh कौन थे? बच्चो ये बुद्धिज्म जो हमारी religion है उसके founder थे ठीके बुद्धिज्म जो बुद्ध धरा में बच्चो उसके ये फाउंडर थे उन्होंने इसकी खोज करी थी He was a spiritual teacher और बच्चो ये एक अध्यात्मिक गुरू भी थे तो आप सभी को पता होना चाहिए कि बच्चो बुद्ध पुर्णिमा कब मनाई जाती है फुल मून डे इन दी मन्थो पैसाग 2021 में बच्चो 26 में को बुद्ध पुर्णिमा है सभी ध्यान रखिएगा ठीके बच्चो ये क्यों मनाई जाती है बच्चो इस दिन गौतम बुद्ध का बर्थ अनिवर्सी सेलिबरेट की जाती है बच्चो गौतम बुद्ध थे वह बुद्ध धरम जो बुद्धिस्म रिलीजन थे उनके फाउंडर थे और वो एक स्प्रिच्च्वल टीचर थे अध्यात्मिक गुरू थे ठीके बच्चो चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब सभी को क्या करना है यहां आपको टेस्ट दिया गया है सौर सौर मिन्स खट्टा होता है आप सभी को यहां पिच्चे ड्रॉ करनी है लेमन ओकी पाइनेपल पाइनेपल यॉगर्ट चीज इन सभी को सौर टेस्ट होता है ठीके नेक्स्ट बच्चो स्वीट मिन्स मीठा मीठा टेस्ट कौन कौन से फुड आइटम का होता है देखिए बच्चो बनाना हम यहां दिया गया है बनाना के अलावा बच्चो और बहुत सारी चीज होती है लाइक मैंगो शूगर शूगर भी मिठी होती है ओके लाइक बच्चो स्वीट्स जो होती है हमारी मिठाईया जीने हम बोलते हैं वो भी मीठी होती है अब बच्चो ऐसी कौन सी फुड आइटम्स है जो कि बीटर बीटर मेंस होता है बच्चो कड़वा कड़वा होता है खाने में तो बच्चो देखिए नीम की पत्तिया होती है ठीके करेला जीससे हम बीटर मेलन बोलते हैं बीटर मेलन ठीके और कौन-कौन सी चीज़ी होती है बच्चो बच्चो कॉफी कॉफी सभी को पता है ठीक है वो भी कड़वी होती है डाक चॉकलेट एक चॉकलेट बच्चो मीठी भी आती है और एक डाक भी आती है तो डाक चॉकलेट बीटर होती है कड़वी होती है ठीक है आया सभी को समझ में चलिए बच्चो नेक्स्ट देखते हैं in the blanks with appropriate word देखे बच्चो आप सभी को क्या करना है यहां आपको younger और elder से यह sentence fill करने है your father is dash than your uncle बच्चो आपके घर में आपके uncle होंगे उनसे आपके father elder है बड़े हैं यह चोटे हैं तो यहां लिखेंगे young younger than your uncle your brother is dash your sister your brother is elder you are elder or younger you are younger than your brother your mother is dash your father आपके मम्मी आपके father से बड़ी हैं यह चोटी हैं तो यहां लिखेंगे elder चिक है plant part flowers eat flower type food item for example cauliflower, broccoli सहेजन, flowers etc drink fruit or cold coffee family fun time, game of the day, business, world, chain with your family activity fireless cooking make vegetable sandwich with the help of elder person of your family फखें हैं गश्चे खाल, एक सबी को समझ में आया हैंगो अच्छे से आई होप वीडियो तो बच्चो आप सभी वीडियो को ध्यान से देखिए समझे और अपनी व्रक्षीट को वीडियो की हेल्ब से सौल्व किए बच्चो अगर आप सभी को मेरे वीडियो अच्छा झाल झाल